आज की इस वीडियो में गाइस हम देखने वाले हैं top five free antivirus software जो कि आप अपने पीसी को वायरस से बचाने के लिए यूज कर सकते हो। तो हे गाइस, मैं हूं Rahul, welcome to digital Yogi. यहाँ पे हम लोग बात करते हैं recently launch software and technology की, जैसे password manager, Google Chrome and Firefox के एक्सटेंशन हो गए, उसके बाद वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर, इसी तरीके से जो लेटेस्ट सॉफ्टवेयर होते हैं गाइस उनके बारे में इस चैनल पे हम लोग बात करते हैं। एंड इस वीडियो में गाइस आपको जो भी antivirus software बताने वाला हूँ उन सभी के डाउनलोड लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से उनको फ्रीली डाउनलोड कर सकते हो। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए गाइस बढ़ते हैं हमारे फर्स्ट antivirus software की तरफ, Avast free antivirus. गाइस इसकी अगर हम बात करते हैं पर्सनली मुझे काफ़ी अच्छा लगता है बिकॉज इसका इंटरफेस है ना यार मुझे काफ़ी कूल लगता है। एंड फीचर्स की अगर हम बात करें सभी इंपॉर्टेंट फीचर देखने के लिए मिलता है, जैसे यार वायरस स्कैन, वायरस स्कैन के अंदर काफ़ी सारे मोड हैं, आप सिलेक्टेड फाइल स्कैन कर सकते हो, बूट टाइम स्कैन मिलता है, कस्टम स्कैन है, उसके बाद फुल वायरस स्कैन है जो कि सभी antivirus software के अंदर होता है। उसके बाद कोर शील्ड की अगर हम बात करें तो कोर शील्ड के सारे फीचर हमें फ्री में देखने के लिए मिलते हैं। यहाँ पे फाइल शील्ड हो गया, बिहेवियर शील्ड हो गया, उसके बाद ईमेल प्रोटेक्शन भी हमें देखने के लिए मिलता है। वेब शील्ड आपको वेब अटैक्स एंड यहाँ पे अनसेफ डाउनलोड से बचाएगा। एंड मेल शील्ड तो जैसे मैंने बताया ये भी हमें देखने के लिए मिलता है। क्वारंटाइन की अगर हम बात करें तो जो फाइल antivirus डिलीट करता है वो क्वारंटाइन के अंदर होती है। अगर आपको लगे बाद बाद में आपको उन फाइल्स को यहाँ पे रिस्टोर करना है तो आप यहाँ से कर सकते हो। वाईफाई इंस्पेक्टर का चेक करेगा कि आप जिस वाईफाई से कनेक्टेड हो वो सिक्योर है या नहीं। उसके बाद रैनसमवेयर शील्ड देखने के लिए मिलती है, ये भी यार फ्री के अंदर ही आती है। तो यहाँ पे यार मेरा एक्चुअली पैसिव मोड ऑन है इसलिए ऑन नहीं होगा, बिकॉज देखो पैसिव मोड एक्चुअली क्या होता है, मैंने काफ़ी ये देखो तो ये सारे antivirus software मैंने इंस्टॉल किए हुए हैं, दैट्स वाई मैं बहुत सारी फंक्शंस एक साथ नहीं यूज़ कर सकता। तो सभी antivirus इंस्टॉल है, सभी अपने अपने काम कर रहे हैं। तो उसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखो फायरवॉल प्रोटेक्शन है, तो ये भी यार फ्री में देखने के लिए मिलता है। फायरवॉल प्रोटेक्शन करता क्या है, जो भी अनवांटेड इनकमिंग नेटवर्क ट्रैफिक होती है उससे आपको बचाएगा। अगर आपने कभी क्रैक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया तो आपको पता चलेगा कि आपको अपना Windows डिफेंडर या फिर जो भी आप antivirus यूज़ कर रहे हो वो आपको नोटिफिकेशन दे देगा फायरवॉल एक्सेस का। उसके बाद जो भी यार जो बाकी ऑप्शन है as you can see remote shield access हो गया, उसके बाद रियल साइट एंड सैंडबॉक्स, तो ये सारे प्रीमियम में आते हैं, इसलिए उनके ऊपर जैसा लॉक का सिंबल है as you can see. Privacy के अंदर गाइज यहाँ पे हमें हैक अलर्ट देखने के लिए मिलता है। तो ये बेसिकली करता क्या है गाइज, आपके जो पासवर्ड एंड वो चीज़ें होती है, पासवर्ड, ईमेल आईडी, तो जो आपकी सेंसिटिव अकाउंट डिटेल्स होती है तो वो यहाँ पे क्या करेगा, वो देखेगा कि ऑनलाइन कहीं पे लीक हो रही है या नहीं, एंड अगर लीक हो रही तो आपको नोटिफाई कर देगा, तो आप बाद में उनको चेंज कर सकते हो। परफॉर्मेंस की अगर हम बात करें तो परफॉर्मेंस बूस्ट करने के लिए यहाँ पे डू नॉट डिस्टर्ब मोड देखने के लिए मिलता है। एंड सॉफ्टवेयर अपडेटर है, तो सॉफ्टवेयर अपडेटर चेक करेगा जो भी आपके आउटडेटेड सॉफ्टवेयर हो गया, तो as you can see Telegram and मेरा विनरार यहाँ पे आउटडेटेड है तो मैं इनको अपडेट कर सकता हूँ, जो कि मुझे अभी नहीं करना है, बाद में कर लूँगा। उसके बाद अगर हम बात करते हैं मोबाइल वर्जन भी इनका आता है, जो भी फ्री फीचर्स होते हैं आप उनको यूज़ कर सकते हो। आपको अपना यहाँ पे ईमेल डालना पड़ता है एंड ईमेल डालने के बाद लिंक आएगी, आप सिंपली उसको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हो। हमारा अगला antivirus software है guys AVG free antivirus. इसकी यार मुझे खास बात लगती है कि जो भी यार प्रीमियम फीचर है वो साइड में ही दे रखे हैं एंड जो भी फ्री है ना वो लेफ्ट साइड में एज यू कैन सी ये दोनों ऑप्शन फ्री में देखने के लिए मिलते हैं। बट इन ऑप्शन के अंदर जो भी इंपॉर्टेंट ऑप्शन होने चाहिए वो सब है। एज यू कैन सी अगर हम कंप्यूटर में जाएँ तो यहाँ पे देखो फाइल शील्ड देखने के लिए मिलती है, बिहेवियर शील्ड है, उसके बाद रैनसमवेयर प्रोटेक्शन देखने के लिए मिलता है, एंड नेटवर्क इंस्पेक्टर, ये भी नेटवर्क इंस्पेक्टर काफ़ी यूजफुल होता है। बहुत बार मेरा जो वाईफाई का एडेप्टर होता है वो बंद हो जाता है ऑटोमेटिकली, पता नहीं, तो आप राइट क्लिक करके उनको एज यू कैन सी यहाँ पे open network and internet setting या फिर आप उसको ट्रबल शूट प्रॉब्लम कर सकते हो। तो बेसिकली नेटवर्क इंस्पेक्ट करने के बाद आपको वो एरर पता चल जाता है एंड आपका जो पर्टिकुलर हार्डवेयर डिवाइस रीसेट हो जाता है। उसके बाद वेब एंड ईमेल की अगर हम बात करें तो वेब शील्ड देखने की मिलती है and important guys email shield भी है एंड फायरवॉल प्रोटेक्शन यहाँ पे फ्री है, ये भी देखने के लिए मिलता है। इसको आप इंस्टॉल कर सकते हो, मैनुअली इंस्टॉल करना पड़ता है, ऑटोमेटिकली शायद नहीं आता, बट इंस्टॉल करके इसको भी यूज़ कर सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड स्कैन मोड की अगर हम बात करें तो ये थ्री डॉट देखते हैं, तो इसको क्लिक कर दो। यहाँ पे देखो डीप स्कैन है, फाइल और फोल्डर स्कैन है, बूट टाइम स्कैन देखने के लिए मिलता है। उसके बाद यूएसबी एंड डीवीडी स्कैन, हम हार्ड डिस्क वगैरह लगाते हैं, पेन ड्राइव वगैरह लगाते हैं, तो उसको भी हम स्कैन कर सकते हैं। एंड परफॉर्मेंस स्कैन के अंदर ये बेसिकली चेक करेगा आपका पीसी कैसे परफॉर्म कर रहा है, कोई एरर वगैरह होगा, आपके जंक्स वगैरह हो गए तो उसको निकाल देगा एंड पीसी बेसिकली आपका अच्छा परफॉर्म करने लगेगा। तो ओवरऑल गाइस अगर हम बात करें AVG free antivirus की, तो इंटरफेस देखो इतना ईजी है कि अगर आप नए भी होंगे ना तो आप समझ जाओगे करना क्या है। एंड जो भी नेसेसरी ऑप्शंस होते हैं जैसे वेब शील्ड हो गया, ईमेल शील्ड हो गया, तो वो सभी देखने के लिए मिलता है। तो इसको ना यूज़ करना ऐसा कोई रीज़न है नहीं। एंड मोड भी हमें काफ़ी सारे देखने के लिए मिलते हैं स्कैन करने के लिए, तो ये भी काफ़ी अच्छा है, इसको भी आप डाउनलोड कर सकते हो नीचे दिए गए लिंक से एंड फ्री में डाउनलोड कर लो एंड यूज़ कर लो। हमारा अगला antivirus software है गाइस Kaspersky Security क्लाउड। तो यहाँ पे क्लाउड नाम इसलिए क्योंकि इनका खुद का एक क्लाउड स्टोरेज आता है, जो कि आप क्लाउड स्टोरेज लेके क्लाउड बेस पे यहाँ पे सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सकते हो। बट यहाँ पे हम क्लाउड की बात नहीं करेंगे। जो भी हमारी ऑफलाइन चीज़ होती है, जैसे कि स्कैन मोड की अगर हम बात करें तो स्कैन के लिए काफ़ी सारे मोड है, जैसे क्विक स्कैन, फुल स्कैन हो गया, उसके बाद सिलेक्टिव स्कैन कर सकते हो किसी फाइल या फोल्डर को सिलेक्ट करके। उसके बाद यहाँ पे देखो रिमूवेबल ड्राइव स्कैन देखने के लिए मिलता है। ये बेसिकली क्या करेगा, आपका यूएसबी हो गया, आपका हार्ड डिस्क वगैरह होगा, जो भी आप बाहर से लगाते हो अपने पीसी को तो उसको यहाँ पे स्कैन कर सकते हो। एंड उसी के साथ यहाँ पे कॉन्टेक्स्ट मेन्यू के साथ स्कैन कर सकते हो। ये बेसिकली क्या होता है, आप सिलेक्टेड लाइक राइट क्लिक करके हम स्कैन वाला ऑप्शन आता है ना, तो उस तरीके से आप इसको यूज़ करके स्कैन कर सकते हो किसी हार्ड ड्राइव या फिर किसी सिलेक्टेड फोल्डर को। बैकग्राउंड स्कैन यहाँ पे ऑटोमेटिकली होता रहता है, अगर आपको नहीं चाहिए बैकग्राउंड स्कैन आप इसको डिसेबल भी कर सकते हो। डेटाबेस अपडेट की बात करें तो मेरा अभी जस्ट लास्ट एक घंटा पहले अपडेट हुआ था, as you can see automatically यहाँ पे रिकमेंड करता है, बट मैन्युअली अगर आपको करना है तो कर सकते हो। पीसी क्लीनर की बात करें तो ये बेसिकली प्रीमियम में आता है, जिस ऑप्शन के ऊपर ये शील्ड वाला साइन है तो ये ऑप्शन प्रीमियम में आते हैं। अच्छी बात है साइन दिया दिया हुआ है तो हमें जाने की ज़रूरत है नहीं। उसके बाद पासवर्ड मैनेजर की बात करें तो इनका एक पासवर्ड मैनेजर है, तो as you can see you will never forget your password. Guys मैं पर्सनली रिकमेंड करूँगा पासवर्ड मैनेजर यूज़ करो एंड I recommend you, अगर आपको फ्री यूज़ करना है तो बिटवार्डन ही यूज़ करो। एंड रही बात इनका यूज़ करना है तो आप कर सकते हो, ओपन करो, ये आपको वेबसाइट पे लेके जाएंगे, उन वहाँ पे बेसिकली आपको उनका अकाउंट बनाना पड़ेगा एंड देन आप इनका पासवर्ड मैनेजर यूज़ कर सकते हो। प्राइवेसी प्रोटेक्शन की अगर हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे अकाउंट चेक एक ऐसा ऑप्शन है जो प्रीमियम यूज़ कर सकते हैं। ये बेसिकली चेक करेगा आपकी अकाउंट डिटेल्स यहाँ पे कहीं लीक वगैरह हो रही है या नहीं, तो ये बाय डिफॉल्ट ऑन है तो ऑन करने की ज़रूरत है ना। बाकी दो ऑप्शन जैसे वेबकैम एंड प्राइवेट ब्राउजिंग, तो ये दोनों डिसेबल है बिकॉज ये प्रीमियम में आते हैं। उसके बाद मोबाइल प्रोटेक्शन देखने के लिए मिलता है, स्कैन करना है, ऐप इंस्टॉल करना है, जो भी फ्री वाले फीचर होते हैं उनको आप यूज़ कर सकते हो। एंड उसके बाद guys more tool, more tool भी यार काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर इसके अंदर देखने के लिए मिल जाते हैं। तो मुझे पर्सनली क्वारंटाइन अच्छा लगता है। ये बेसिकली यार हमारा रिसाइकल बिन की तरह काम करेगा, जो भी वायरस से डिटेक्ट करता है, जिसको रिमूव करता है तो क्वारंटाइन के अंदर होते हैं एंड कुछ पर्टिकुलर टाइम बाद ऑटोमेटिकली डिलीट कर दिए जाते हैं। तो यहाँ पे अगर आपको रिस्टोर वगैरह करना है उनको तो आप यहाँ से रिस्टोर कर सकते हो। क्लाउड प्रोटेक्शन भी है तो वीक सेटिंग कंट्रोल कर सकते हो यहाँ पे। बट यहाँ पे एक चीज़ है, यहाँ पे आपको फाइल श्रेडर मिलता है जो कि किसी पर्टिकुलर फाइल को परमानेंटली डिलीट करने के लिए काम आता है। एंड वो फाइल अगर फाइल श्रेडर से डिलीट हुई रहेगी तो आप उसको बाद में बैकअप भी नहीं ले सकते। तो सेंसिटिव फाइल वगैरह है आपके पास तो आप फाइल श्रेडर की मदद से यहाँ पे डिलीट कर सकते हो। उसके बाद गाइस ऑन स्क्रीन कीबोर्ड, तो आप बोलोगे यार ये बेसिकली है, ये तो यार नॉर्मली मिलता है हमारे Windows के अंदर। बट देखो यार ये क्या करता है, जो की लॉगर्स होते हैं, की लॉगर क्या होता है, हमारे कीबोर्ड का जो भी इनपुट होता है, जो भी हम इनपुट देते हैं उनको मॉनिटर करता है एंड सेंड करता है किसी थर्ड पार्टी को। तो उससे बचने के लिए यार यहाँ पे ऑन स्क्रीन कीबोर्ड है। तो इतना सेंसिटिव टाइप वगैरह आप करते हो, अपनी इन्फॉर्मेशन फिल वगैरह करते हो, तो आपको की लॉगर इंपॉर्टेंट रहेगा, आप इसको यूज़ कर सकते हो। एंड क्लीन एंड ऑप्टिमाइज में थोड़ा यार परफॉर्मेंस के रिलेटेड यहाँ पे कुछ ऑप्शन है, आप इनको भी यूज़ कर सकते हो। एंड ओवरऑल अगर हम बात करें यार कास्परस्की सिक्योरिटी की, तो ये भी यार अच्छा ही है। ईमेल प्रोटेक्शन के साथ साथ काफ़ी अच्छे फ्री फीचर यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं। आप इसको भी एज ए अपना पीसी antivirus software यूज़ कर सकते हो। एंड डाउनलोड करना है, जैसे मैंने बताया लिंक इसके भी दे दूंगा मैं डिस्क्रिप्शन में, इसको आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। Avira Free Security, इसके फीचर्स की गाइस अगर हम बात करें तो सिक्योरिटी में हमें रियल टाइम सिक्योरिटी देखने के लिए मिल जाती है, जो कि यार प्राइमरी फीचर है, ये होना ही चाहिए एंड ये हमें देखने के लिए मिलता है। उसी के साथ फायरवॉल सिक्योरिटी फ्री में देखने के लिए मिलती है, इसका भी ऑप्शन हम यूज़ कर सकते हैं, जो कि इनकमिंग अनवांटेड नेटवर्क ट्रैफिक को ब्लॉक करेगा। उसके बाद वायरस स्कैन देखने के लिए मिलता है एंड वायरस स्कैन के लिए यहाँ पे हमें डिफरेंट मोड तो नहीं मिलते एंड यहाँ पे as you can see full scan, quick scan and manage scan कर सकते हो। बट अगर आपको सिलेक्टेड फोल्डर यहाँ पे स्कैन वगैरह करना है, आप वायरस के लिए डिटेक्ट करना चाहते हो, तो सिंपली क्या करो, जो भी फोल्डर करना है उसको राइट क्लिक कर दो। यहाँ पे guys scan selected file with Avira, तो ये ऑप्शन हमें देखने के लिए मिलता है। आपको डायरेक्टली तो देखने के लिए नहीं मिलेगा, तो सिलेक्टेड फाइल अगर स्कैन करनी है तो इस ट्रिक को यूज़ करो, आप इसको यूज़ करके डायरेक्टली सिलेक्टेड फाइल स्कैन कर सकते हो। प्रोटेक्शन ऑप्शन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे गाइस रियल टाइम प्रोटेक्शन हमें फ्री में देखने के लिए मिलता है एंड जो भी यार बाकी के तीनों ऑप्शन है जैसे web protection, email protection and ransomware protection, ये तीनों ऑप्शन आपको पेड प्लान के अंदर देखने के लिए मिलेंगे as you can see. Privacy की अगर हम यहाँ पे बात करें तो यार ब्राउजर सेफ्टी का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। ये बेसिकली क्या करेगा, जो भी वेबसाइट पे ट्रैकर वगैरह होते हैं जो बेसिकली हमारी एक्टिविटी ट्रैक करते हैं। फॉर एग्जांपल आपने बहुत बार देखा होगा हम कुछ प्रोडक्ट ऑर्डर करते रहते हैं, उस, उसके बारे में बेसिकली सर्च करते हैं तो उसी टाइप के ऐड हमें देखने के लिए मिलते हैं, तो वो बेसिकली ट्रैकर्स का काम होता है। तो ब्राउजर सेफ्टी आपके ट्रैकर्स ब्लॉक करेगा, उसके बाद जो भी एड्स आते हैं वेबसाइट पे उनको भी काफ़ी हद तक यहाँ पे ब्लॉक कर देगा। ये काम करेगा Chrome, Edge, Firefox and Opera browser में। VPN की अगर हम बात करें तो मंथली 500 एमबी का डेटा यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं अवीरा फ्री सिक्योरिटी के थ्रू। उसके बाद इनका पासवर्ड मैनेजर आता है, बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा बिटवार्डन पासवर्ड मैनेजर यूज़ करो, because Bitwarden guys one of the best free password manager है अगर हम बात करें पासवर्ड मैनेजर्स की। तो वैसे उसका वीडियो भी ऑलरेडी बना दिया है, अगर आपको देखना है तो आई बटन पे वीडियो लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से उस वीडियो का ट्यूटोरियल देख सकते हो। उसके बाद फाइल शेडर मिलता है जो कि किसी पर्टिकुलर फाइल को परमानेंटली डिलीट करने के लिए काम आता है। अगर इस, इसकी मदद से डिलीट करोगे कोई फाइल तो वो बाद में बैकअप भी नहीं होगी, लाइक परमानेंटली फाइल डिलीट हो जाएगी। अगर कोई सेंसिटिव डेटा है तो आप फाइल रीडर की मदद से कर सकते हो। प्रीवियस सेटिंग के अंदर आप यहाँ पे एडिशनल सेटिंग लगा सकते हो, तो हम इसके ज़्यादा डीपली नहीं जाएंगे। परफॉर्मेंस की अगर हम बात करें तो यार परफॉर्मेंस बूस्ट करने के लिए यहाँ पे ऑप्टिमाइजर एंड ड्राइवर अपडेटर दोनों ऑप्शन देखने के लिए मिलते हैं। तो ऑप्टिमाइजर बेसिकली क्या करेगा, आपका स्टोरेज फ्री करेगा, उसके बाद डिवाइस को स्पीड अप करेगा एंड ये यूजफुल होता है अगर आप antivirus यूज़ कर रहे हो तो। परफॉर्मेंस बूस्ट करने के लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। एंड यहाँ पे ये पर्सनली मुझे काफ़ी अच्छा लगता है ड्राइवर अपडेटर। ये क्या करेगा, आपके यहाँ पे साउंड ड्राइवर हो गए, डिस्प्ले ड्राइवर, ग्राफिक ड्राइवर, ये बेसिकली चेक करेगा कि वो अपडेटेड है या नहीं। एंड अगर कोई ड्राइवर आउटडेटेड होगा तो वो आपको यहाँ पे नोटिफाई कर देगा। एज यू कैन सी यहाँ पे वैसे मैंने ऑलरेडी अप टू डेट है। तो overall Avira free security guys अगर हम यहाँ पे बात करें तो यार ये भी काफ़ी अच्छा है, आप इजीली इसको भी यूज़ कर सकते हो अपने पीसी को वायरसेस से बचाने के लिए। एंड एक और चीज़ गाइज, अवीरा antivirus का यहाँ पे मोबाइल वर्जन भी आता है जो कि आप फ्री में यूज़ कर सकते हो। एंड जो भी यहाँ पे फ्री के फीचर्स हैं इनके, वो आप अपने एंड्रॉइड डिवाइस में यूज़ कर सकते हो। अकाउंट बनाने की ज़रूरत नहीं है, as you can see no account needed, आप सिंपली यहाँ पे स्कैन कर सकते हो एंड इन फ्री फीचर्स को आप अपने एंड्रॉइड में भी यूज़ कर सकते हो। एंड गाइज हमारा लास्ट antivirus software है विंडोज़ सिक्योरिटी। बहुत लोग बोलेंगे यार विंडोज़ सिक्योरिटी क्यों, देखो यार ये भी यार बहुत ज़्यादा कैपेबल है, मैंने बहुत टाइम तक इसको भी यूज़ किया है एंड इसने अच्छे खासे यहाँ पे मेरे थ्रेड्स एंड वायरसेस डिटेक्ट किए हैं। अगर इसकी बात करें तो यार वायरस देखो यहाँ पे लिस्ट बेस्ड ऑप्शन आते हैं एंड यहाँ पे आइकन बेस्ड भी आते हैं, तो ऑप्शन दोनों भी सेम ही है। वायरस एंड थ्रेट प्रोटेक्शन की बात करें तो यहाँ पे नाम काफ़ी ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं, बिकॉज देखो अभी ना इतने सारे antivirus इंस्टॉल किए, दैट्स वाई ये डिटेक्ट कर ले रहा है। AVG antivirus, Avira, Kaspersky, सारे antivirus इसने डिटेक्ट कर लिए। एंड रही बात विंडोज़ डिफेंडर की, तो ये भी यार प्रॉपरली काम करता है। As you can see virus and threat protection update देता है, थ्रेट प्रोटेक्शन सेटिंग आप यहाँ से कर सकते हो, रैनसमवेयर प्रोटेक्शन इसके अंदर भी देखने के लिए मिलता है। उसके बाद जो भी वायरस थ्रेड ये डिटेक्ट करता है उनको आप क्वारंटाइन में से रिस्टोर भी कर सकते हो, इसके अंदर सेव होते हैं। एज यू कैन सी जो भी अलो थ्रेड हो गए तो आप यहाँ पे देख सकते हो। तो बेसिकली ये परमिशन देता है आपको, अगर वायरस डिटेक्ट करता है तो आपको बताएगा इसको अलाउ करना है या नहीं। अकाउंट प्रोटेक्शन गाइस हमारा बेसिक माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट प्रोटेक्शन होता है। उसके बाद फायरवॉल एंड नेटवर्क सेटिंग यहाँ पे भी देखने के लिए मिलती है, as you can see firewall network setting. उसके बाद मुझे पर्सनली इसका network and internet troubleshooter option काफ़ी ज़्यादा यूजफुल लगता है। बहुत बार मेरा वाईफाई अडेप्टर बंद हो जाता है ऑटोमेटिकली, तो आप राइट क्लिक करके ट्रबल शूट कर सकते हो प्रॉब्लम को एंड आपको बेसिकली उसका सोल्यूशन मिल जाता है। उसके बाद देखो browser app and browser control, इसमें गाइस बेसिकली आप क्या कर सकते हो, जो अनवांटेड एप्लीकेशन एंड फाइल जो आपके पीसी के अंदर होगी तो ये बेसिकली यार उसके लिए सर्च करेगा, अगर कुछ होगा अनवांटेड तो ऑटोमेटिकली डिलीट कर देगा। उसके बाद डिवाइस सिक्योरिटी मिल जाती है, तो ये बेसिकली जो आपके कोर प्रोडक्ट होते हैं हार्डवेयर कोर प्रोडक्ट, तो उसको मॉनिटर करता रहता है। And device performance and health की अगर हम बात करें तो जो हमारी स्टोरेज, जो बेसिक हमारी हार्डवेयर स्टोरेज होती है, ऐप एंड सॉफ्टवेयर हो गए, इनमें अगर कोई इशू वगैरह होगा तो आपको बता देगा। एज यू कैन सी अभी तो यार कोई इशू नहीं है, लास्ट स्कैन सात तारीख का स्कैन है, अभी लाइक ट्वेंटी फाइव अभी जस्ट उसने स्कैन किया है शायद, टाइम भी हमें दे देता है। उसके बाद देखो यार फैमिली ऑप्शन है, तो ये भी यार काफ़ी यूज़फुल है। तो ये बेसिकली क्या करेगा, अगर आपका पीसी आपके बच्चे वगैरह कोई यूज़ करता है छोटा बड़ा, तो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो यार कौन सी वेबसाइट वो विजिट कर सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट एज में से।
उसके बाद स्क्रीन टाइम लगा सकते हो अपने पीसी को कि इतने देर तक ही वो एक्टिव रहे, बाद में पीसी लॉक हो जाए। उसके बाद ट्रैक कर सकते हो आपके किड्स की डिजिटल लाइफ, ये अच्छी बात नहीं है, बट फिर भी देखो यहाँ पे आप वीकली रिपोर्ट ले सकते हो कि कौन से वेबसाइट कौन से एप्लीकेशन पे अपने किड्स यहाँ पे ज़्यादा टाइम दे रहे हैं। तो ओवरऑल देखने के लिए तो ये भी अच्छा है। तो ओवरऑल गाइस अगर विंडोज़ सिक्योरिटी की बात करें तो इसमें भी आप जो भी इंपॉर्टेंट फीचर होते हैं वो देखने के लिए मिलते हैं। हाँ, इसमें ईमेल शील्ड नहीं है, बट डिपेंड करता है आपकी ईमेल पे ऐसा आएंगे, क्योंकि मुझे पर्सनली यार ईमेल शील्ड काफ़ी अच्छा लगता है। तो डिपेंड आपकी यूजर्स में ईमेल शील्ड चाहिए, आप ईमेल में ज़्यादा काम करते हो या नहीं। अगर नहीं तो आप इसको भी कंसिडर कर सकते हो, ये भी अच्छा है एंड इसको डाउनलोड करने की ज़रूरत भी नहीं है, जैसे मैंने बताया प्री इंस्टॉल्ड आता है। तो बस गाइस इस वीडियो में इतना ही। बताना वीडियो कैसा लगा। आई होप कि आप जो antivirus software आपको बताया मैंने उनमें से आपको कोई एक मिला ही होगा, एंड अगर नहीं मिलता या फिर मिलता भी है तो कौन सा आपने पिक किया कमेंट करके ज़रूर बताना। इस वीडियो में गाइस इतना ही, मिलते हैं एक अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।